नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, हम लोग आज बात करेंगे इलायची के फायदों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इलायची एवं गर्म पानी का कॉम्बिनेशन कैसे हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा दोस्तों। अगर आप हर रोज़ सुबह में गर्म पानी पीते हैं, गर्म मतलब कि बहुत गर्म नहीं, बॉइल्ड नहीं पीना है आपको, मीठा गुनगुना पानी, गुनगुना पानी अगर आप हर रोज़ पीते हैं सुबह में तो आपको कब्ज की समस्या नहीं रहेगी दोस्तों, क्योंकि गर्म पानी हमारे पेट को क्लीन कर देता है। अब अगर हमारा पेट साफ होगा तो सीधी सी बात है दोस्तों कि आपको कब्ज नहीं रहेगी, पेट साफ रहेगा तो आपकी पाचन शक्ति भी मजबूत हो जाएगी, और पाचन शक्ति मजबूत होगी आपकी तो आप जो भी खाएंगे दोस्तों, खाया हुआ आपकी बॉडी में लगेगा। आप जो भी फ्रूट्स या फिर सब्जियां खाएंगे वो आपके शरीर के लिए जो भी उनमें उपयुक्त एनर्जी या फिर विटामिन्स होते हैं उनको भरपूर मात्रा में डाइजेस्ट करके आपकी बॉडी के लिए पहुंचा पाएगी या दे पाएगी। इसके साथ साथ अगर आप एक इलायची खा करके और उसके साथ दूध पीते हैं दोस्तों, रात को खास करके, तो आपका वीर्य गाढ़ा हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, आपके वीर्य में शुक्राणुओं की अगर कमी हो रही हो तो वो पूरी हो जाती है। इसके साथ साथ दोस्तों, इलायची सभी जानते हैं कि ठंडी प्रकृति का एक फल है, जिसका सेवन अगर आप करते हैं गर्म पानी के साथ तो आपको कील मुहासों की प्रॉब्लम नहीं होगी। जी हाँ, अगर आपको बहुत ज़्यादा कील मुहासे आते हैं तो आप एक इलायची खाइए और ऊपर से गुनगुना पानी पी लीजिए, आपको फ़ायदा होगा दोस्तों। इसके साथ साथ अगर आपके बाल झड़ रहे हों, जी हाँ दोस्तों, अमूमन बालों का संबंध जो होता है या फिर हमारी पूरी बॉडी का, वो पेट से होता है दोस्तों, और पेट की सफाई के लिए पानी का खासा ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है। अगर हम केवल पानी पे कंट्रोल कर लें, यानी कि जैसे कि खाना खाने से कम से कम एक घंटा आप मान के चलें, डेढ़ घंटा के बाद अगर आप पिएँ तो सबसे अच्छा है कि डेढ़ घंटे बाद आप पानी पिएँ। क्यों? क्योंकि इसका रीज़न होता है दोस्तों, अगर हमारी बॉडी में मान लीजिए हमने खाना खाया तो अग्नि जल रही होती है, जिसे हम जठराग्नि बोलते हैं, उसमें खाना डाइजेस्ट होता है। खाना डाइजेस्ट जब पूर्णतः हो जाए तो उसके पाचक रस बन के तैयार हो जाते हैं डेढ़ घंटे में। अब जो भी आपका मल होता है, यानी कि उसका कूड़ा वाला भाग होता है, वो आपके मल वाले भाग में चला जाता है और जो भी उसके विटामिन्स होते हैं वो एकत्रित हो जाते हैं विटामिन्स में। अब अगर आप पानी पीते हैं डेढ़ घंटे बाद, तो जो विटामिन्स जिस बॉडी के पार्ट के लिए बनी है, पानी उसको ईजिली वहाँ तक पहुँचा देता है। तो आपको डेढ़ घंटे बाद पानी पीना चाहिए और खाना खाने से कम से कम आधे घंटे पहले पानी पीना चाहिए, 45 मिनट अगर हो तो सबसे बेहतर है दोस्तों। अब ये बात क्यों आई? क्योंकि अगर हमारा पेट साफ रहेगा तो हमारे बाल नहीं झड़ेंगे दोस्तों। अमूमन होता है कि बाल झड़ जाते हैं किसी की कम उम्र में, या फिर जिनके बालों पे ऊपर बाह्यतम गंदगी ज़्यादा पड़ती है, पेट में गर्मी रहती है तो। और अगर आप गर्म पानी पीते हैं तो आपको कब्ज की शिकायत नहीं होगी, आपकी पाचन शक्ति मजबूत होगी। तो स्वाभाविक सी बात है दोस्तों, जब पेट साफ रहेगा तो आपके बाल से लेकर फेस से लेकर के आपकी पूरी बॉडी स्वस्थ रहेगी, आपकी पाचन शक्ति मजबूत रहेगी तो आपका मोटापा भी ऑलरेडी कंट्रोल्ड रहेगा दोस्तों। आपकी मर्दाना शक्ति भी बेहद मजबूत रहेगी। इसके साथ साथ आपकी हड्डियाँ यानी कि शरीर का हर पार्ट दोस्तों मजबूत रहेगा, क्योंकि आपका पेट सही है अगर तो आपकी पाचन शक्ति मजबूत होगी, और अगर पाचन शक्ति सही होगी तो आपका हर काम सही से हो पाएगा दोस्तों। अगर आपको नींद न आने की बीमारी है तो आप हर रोज़ एक इलायची खाकर और गर्म पानी पी लिया कीजिए दोस्तों रात को, आपकी बीमारी गायब हो जाएगी दोस्तों। आपको अगर खर्राटे आते हों तो भी ये उपाय बेहद कारगर साबित होता है दोस्तों। रक्त संचार, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके ब्लड सर्कुलेशन में प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो जाता है, क्योंकि गर्म पानी जो है वो इजीली ब्लड को प्रवाहित करने में मदद करता है। गर्म पानी आपकी बॉडी में वो एक गति लाता है, जिसकी वजह से आपके ब्लड में सर्कुलेशन जो होता है वो सुचारू ढंग से होने लगता है दोस्तों। तो देखा दोस्तों कि एक इलायची खा करके गर्म पानी पीते हैं तो आपको क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं। हाँ, पानी का खासा ख्याल रखना चाहिए कि आप सुबह में पानी पी रहे हैं गर्म पानी, तो ध्यान रखें कि आप दो से तीन गिलास पानी पिएं, और अगर आप शाम में पी रहे हैं तो आप गुनगुना पानी, गर्म पानी कहने का मेरा आशय है दोस्तों इसमें कि गुनगुना पानी जो आपके मुंह को सूटेबल हो, यानी कि आपके लिए ऐसा ना कि जल जाए, जलने वाला नहीं पीना है आपको, गुनगुना पानी पीना है। ये आपके लिए बेहद कारगर साबित होगा दोस्तों। इस उपाय को अपना करके देखें, इसमें कुछ लगता भी नहीं है। सबसे बड़ी बात है कि हमें क्या करना है, घर में पानी गुनगुना करना है और पीना है। आपकी बहुत सारी समस्याएं यूं यानी कि खुद ब खुद गायब हो जाएंगी दोस्तों। पेट की समस्या आपकी गई तो आपके समझिए कि 90 परसेंट रोग आपके खुद ब खुद गायब हो जाएंगे। हमारा ये चैनल आप सभी को कैसा लगता है, हमारी जानकारियाँ कैसे लगती हैं, आप सभी अगर अपने कमेंट्स से अवगत कराते हैं हमें तो हमें बेहद खुशी होगी जान करके कि हाँ क्या लग रहा है आपको। ये हमें अगर पता चलता है आप कितने लाभान्वित हो रहे हैं इन चीज़ों से, क्योंकि हमारा उद्देश्य आप सभी को लाभान्वित करना, यानी कि जिनके पास भी, वैसे बहुत सारे लोग हैं दोस्तों जिनको ये बहुत सारी अच्छी जानकारी होती है, बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जिन्हें नहीं होती है, तो हमारा ये एक माध्यम है सही लोगों तक सही बातों को पहुंचाने का दोस्तों।
तो अगर आपके मन में जो भी भाव आते हैं इन व्यूज़ को सुन करके, वो आप ज़रूर शेयर करें हमसे, हमें अच्छा लगेगा दोस्तों। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।